अगर आप भी एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो Board Exam 2024 में टॉपर बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज एक ऐसे टॉपिक को टच करने वाले हैं जो हर एक स्टूडेंट्स के दिमाग में कभी ना कभी किसी ना किसी टाइम ज़रूर उठता है। और वो टॉपिक है कि बोर्ड परीक्षा में टॉपर बनने के लिए कितने घंटे पढ़ना ज़रूरी है। कोई स्टूडेंट स्टार्टिंग से पाँच पाँच घंटे पढ़ाई करता है, कोई आठ आठ घंटे, कोई दस दस घंटे पढ़ाई करता है, लेकिन एक्चुअल में वो टाइमिंग हमें सही तरीके से नहीं मिल पाती कि हाँ इतने देर पढ़ के हम अपने Board Exam में टॉपर बन पाएंगे। सो, आज मैं वैसे ही टाइमिंग आपको देने वाला हूं, आपके अकॉर्डिंग देने वाला हूं, क्योंकि आप सभी जानते हैं स्टूडेंट्स की अलग अलग टाइप के स्टूडेंट होते हैं। कोई बहुत तेज स्टूडेंट होता है, कोई मीडियम लेवल का स्टूडेंट होता है, कोई बहुत ज़्यादा कमज़ोर स्टूडेंट होता है। तो सबके लिए टाइमिंग अलग अलग होती है। सो सबके लिए टाइमिंग मैं बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए, बस इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। लेकिन इससे पहले मैं एक ट्विस्ट आपको दिखाना चाहता हूं, क्योंकि ये कहानी कभी ना कभी किसी न किसी वक्त आपने ज़रूर देखी होगी या सुनी होगी। और वो कहानी क्या है? कहानी ये है कि एक ऐसा बच्चा जो रोजाना आठ से दस घंटा पढ़ रहा था, उसका Board Exam में 60 से 70 परसेंट मार्क्स ही हो मतलब रह गए, 60 से 70 परसेंट उसका रिजल्ट बना। और एक ऐसा स्टूडेंट जो दिन भर घूमता था और लास्ट टाइम में वो चार से पाँच घंटा पढ़ के 90 परसेंट स्कोर कर दिया। ऐसी कहानी अगर आपने भी सुनी है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। भाई मैंने तो बहुत सुनी है, मैंने देखी भी है कि मेरा दोस्त मुझसे ज़्यादा पढ़ता था और नंबर्स जब आए तो 25 परसेंट या 30 परसेंट कम मेरे परसेंटेज से उसका परसेंटेज था। तो कहाँ गलती होती है? आखिर ज़्यादा पढ़ने के बाद भी नंबर क्यों नहीं आते और कम पढ़ने वाला स्टूडेंट्स नंबर कैसे ला देता है? सो, यही सबसे बड़ा खेल है स्टूडेंट्स की Board Exam में ज़्यादा घंटे पढ़ने से नंबर नहीं आते, ज़्यादा घंटे पढ़ने से आप टॉपर नहीं बन सकते। आप जो पढ़ाई कर रहे हैं, जितनी घंटे पढ़ाई कर रहे हैं, उस घंटे में आप क्या कर रहे हैं ये बहुत ज़रूरी है। जैसे अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो डेली, आपका समय सारणी ये है कि डेली आपको चार से पाँच घंटा पढ़ना है, तो इस चार से पाँच घंटे में हो सकता है कि आप सिर्फ किताब कॉपी लेके बैठें और ख्याली पुकाओ पुलाव कहीं और का पकाएं। जैसे स्कूल की बातें कभी याद आ रही हैं, कभी ट्यूशन की बातें याद आ रही हैं, कभी कहीं की बातें, कभी कहीं की बातें याद आ रही हैं, कभी रील्स याद आ रहा है, कभी कॉमेडी वीडियो याद आ रहा है। सो ये चार से पाँच घंटे का कोई मतलब है क्या? कोई मतलब नहीं है। सो गिनने के लिए तो आप गिनेंगे कि आज हमने चार से पाँच घंटे की पढ़ाई की, लेकिन एक्चुअल में वो पढ़ाई का कोई मतलब नहीं है। जबकि अगर एक ऐसा स्टूडेंट है जो सिर्फ और सिर्फ एक से दो घंटे ही पढ़ रहा है, लेकिन इस एक से दो घंटे में उसका पढ़ाई पर हंड्रेड परसेंट फोकस है। सो ये एक से दो घंटा स्टूडेंट्स आपके चार से पांच घंटे के ऊपर भारी पड़ेगा। इसलिए हमेशा आप ये अपने दिमाग में बैठाइए कि घंटा के पीछे नहीं भागना है कि आप कितना घंटा पढ़ रहे हैं, भागना इसके पीछे है कि आप उस समय ड्यूरेशन में, आप उस टाइम ड्यूरेशन में, आप उस समय में क्या पढ़ रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं, और पढ़ने के बाद वो चीज़ें क्या वाकई में आपके दिमाग में फिट भी हो रही हैं या नहीं, ये अपने आप से पूछना है। और पूछेंगे कैसे, एक बार दोहरा लीजिए उस टॉपिक को। दोहराने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कितना दूध का दूध है, कितना पानी का पानी है, है कि नहीं। अगर याद आ जाता है इसका मतलब सही आपने पढ़ाई की है, बहुत अच्छे से आपने रिवाइज किया है। सो दैट्स वाई बच्चों मैं यही कह रहा हूं आपको कि टाइमिंग पर फोकस ज़्यादा ना करें। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अगला आठ से दस घंटा पढ़ रहा है, आप रोजाना एक ही से दो घंटा पढ़ना शुरू कर दे कि अरे Roshan Sir तो कहे हैं कि एक से दो घंटे पढ़ के तुम टॉपर बन सकते हो, तो अब मैं एक से दो घंटे ही पढ़ूंगा। बच्चों गड़बड़ वाली बातें नहीं। देखिए कहने का मतलब ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया, बट एटलीस्ट पढ़ना तो आपको सभी सब्जेक्ट को जब आपको फोकस करना है, सभी सब्जेक्ट को कवर करना है, तो कम से कम अच्छी टाइमिंग तो आपको देनी पड़ेगी। इसलिए तीन टाइप के स्टूडेंट होते हैं, ये सभी स्टूडेंट जानते हैं। एक तो बहुत ज़्यादा तेज स्टूडेंट होते हैं जो किसी भी चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ लेते हैं, बहुत जल्दी समझ लेते हैं। एक, एक माध्यम लेवल के स्टूडेंट होते हैं, मध्यम लेवल के। एक कैसे होते हैं बच्चों, एक मध्यम लेवल के स्टूडेंट होते हैं जो मीडियम में होते हैं, वो जो न ज़्यादा टाइम लेते हैं किसी चीज़ को समझने में, न कम टाइम लेते हैं, बीच में होते हैं। और एक बहुत कमज़ोर स्टूडेंट होते हैं। तो सबके लिए मैं एक एवरेज टाइमिंग दे दे रहा हूं कि आपको इतना पढ़ना है, लेकिन हमेशा पढ़ते समय यही ध्यान दीजिएगा कि आप जो पढ़ रहे हैं, जितना देर पढ़ रहे हैं, उसमें क्या पढ़ रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, कितना देर पढ़ रहे हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है। सो, जितना भी देर आप पढ़ें उसमें आप अपने आप से क्वेश्चनिंग करिए कि क्या जितनी भी चीज़ें आपने प्रैक्टिस की है दिमाग में बैठी हैं या नहीं बैठी। सो, जो तेज स्टूडेंट हैं उनको स्टार्टिंग से यानी जुलाई अगस्त से कम से कम तीन से चार घंटे की सेल्फ स्टडी ज़रूर करनी चाहिए, ठीक है। और जो मीडियम लेवल के स्टूडेंट हैं उनको चार से पाँच घंटे की सेल्फ स्टडी। अब सेल्फ स्टडी में स्टूडेंट्स ट्यूशन का टाइमिंग और स्कूल कॉलेज का टाइमिंग इंक्लूड नहीं है, ये घर पे आ, पढ़ने वाला समय है। और जो कमज़ोर स्टूडेंट हैं उनको पाँच से छः घंटा डेली ज़रूर प्रैक्टिस करनी है और एग्जाम तक इसकी प्रैक्टिस करते रहनी है। थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा कमज़ोर स्टूडेंट्स को, बट एग्जाम टाइम आते आते आपको रिलैक्स हो जाएगा, सारी चीज़ें अच्छे से समझ आने लगेंगी और उसके बाद कम भी पढ़ेंगे तो काम चलेगा। बट स्टार्टिंग में थोड़ा एफर्ट्स डालना पड़ेगा, थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन हमेशा याद रखिएगा कि आपको घंटे के पीछे ज़्यादा नहीं भागना है, आपको यही भागना है कि इन पाँच से छः घंटे में आप क्या कर रहे हैं। इन पाँच से छः घंटे में आप ख्याली पुलाव पका रहे हैं कि उसने मेरा पेन कैसे ले लिया, उसने मेरी तरफ कैसे देखा, वो मेरी तरफ देख कैसे सकती है, ऐसे वैसे ये गड़बड़ वाली बातें मत सोचिएगा। इस घंटे में आप सिर्फ और सिर्फ फोकस होकर पढ़ाई करिएगा, तभी जाके ये समय गिना जाएगा, अदरवाइज वो सारा समय वेस्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है स्टूडेंट्स कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर मज़ा आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने सभी दोस्तों तक शेयर करिए और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much students for watching this video. God bless you all, love you all students, take care, जय हिंद।